नुहू पुलिस ने हेरोईन तसकरी के अंदर राजी रैकेट का परदाफाश किया है। पुलिस ने हर्याणा, पंजाब, दिल्ली वा अलग-अलग राचियों में हेरोईन स्मगलिंग करने वाले गिरोहों के तीन सदस्यों को रंगे हाथों गिरफतार किया है। हमारी CIA ताबरू जो टीम है, उसके द्वारा सितंबर महा में नशे के खिलाफ कारवाई करते हुए, एक अपचारिक बालक की गरफतारी की गई थी, जिसके पास से हमें 4-7 गराम हिरोईन ब्रामद हुआ था, उस संबंद में एक अभिहोग संखिया 154 दर्ज किया गया था, ज इसमें दोनों आरोपी, जिनका नाम समून खान एलिया सलीम, जो कि दिल्ली का निवासी है, और सहजाद एलिया सन्नू, जो कि चोपान की जिला अलवर का निवासी है, उसको दो अलग-अलग जगां से, पल्ला से और शिकारफूर से गिरफतार किया गया, जो उनसे अलग-जो कि दिल्ली के हाल निवासी सुमन कलोनी चतरपूर नई दिल्ली का है, जिसको तुरंट प्रभाव से अरेश्ट किया गया, दिल्ली से, और साथी साथ उसके घर का सर्च वारंट माने नालेसे अप्टेन किया गया, सर्च वारंट में सारी जो अपचारिक ताएं पूरी करते हुए, साच के दोरान घर से 193 ग्राम हिरोईन और बरामद हुई, जो कुल मिलाके 154 नमबर अभ्योग संख्या में अब तक 610 ग्राम हिरोईन हम लोग बरामद कर चुके हैं, जिसकी जो कीमत है मार्किट, अंतराश्ट्रे मार्किट के हिसाब से करीब 60-65 लाग बता दे कि सितमर महीने में पुलिस ने एक नाबालिक लड़के को हेरोईन के साथ रंगे हाथों पकड़ा गया था, जिसने पूश्टाच में खुलासा किया था कि वो 1100 रुपए प्रतिक राम के हिसाब से दिल्ली से हेरोईन लेकर आता है, जिसके बाद पुलिस ने दिल् करों को धर्द बोचा गया, नुहु से एके भगेल पंजाब के सिरी टीवी